Hi guys, welcome to another episode of current affairs. आज की तारीख है 24 मार्च 2021। हमारे दो चैनल्स हैं पिनेकल और Frontier IAS, और अगर अभी तक आपने इन चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दो वेबसाइट्स हैं S S C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम। इन दोनों को visit करना बिल्कुल ना भूलिएगा। और ये सेशन दोनों चैनल्स पर सुबह चार बजे अवेलेबल हो जाता है। साथ ही साथ for daily videos, PDF and monthly magazine आप हमारे टेलीग्राम हैंडल्स Frontier IAS और S S C G L Pinnacle online को ज्वाइन जरूर करें। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। मैंने आपसे पहला क्वेश्चन पूछा था कि India's power elite caste class and cultural revolution नामक पुस्तक किसने लिखी है? इसका सही जवाब था संजय बारू। और दूसरा क्वेश्चन पूछा था कि विश्व जल दिवस 2021 की थीम क्या है? इसका सही जवाब था वैल्यूइंग वाटर। स्टार्ट करेंगे फर्स्ट क्वेश्चन देखो आज के सेशन का। 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का अवार्ड किस फिल्म ने हासिल किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी मरक्कार। तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार के 67वें समारोह का आयोजन 22 मार्च को हुआ। Best feature film Malayali film Marakkar lion of the Arabian sea को मिला है। यह तस्वीर में देखिए, इस युद्ध महाकाव्य फिल्म को पिछले साल वैश्विक रिलीज के लिए निर्धारित किया गया था, लेकिन कोविड नाइन्टीन के फैलने के कारण इसे रोक दिया गया था। फिल्म अब मई 2021 में रिलीज होगी। इन पुरस्कारों की घोषणा भी पिछले साल 3 मई 2020 को होनी थी, लेकिन इसे कोरोना महामारी के कारण टालना पड़ा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पहले औपचारिक स्वदेशी भाषा और ज्ञान प्रणाली स्कूल को किस राज्य में स्थापित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी अरुणाचल प्रदेश। तो अरुणाचल प्रदेश के पहले औपचारिक स्वदेशी भाषा और ज्ञान प्रणाली स्कूल का उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश के सीएम के द्वारा पूर्वी कामेंग यानी ईस्ट कामेंग जिले में किया गया। स्कूल को नयूबू नए वगम येरको कहा जा रहा है। इसका उद्घाटन अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने सीपा के पास रंगांव में किया। अरुणाचल प्रदेश के सीएम पेमा खांडू ने इस पहल के लिए डोनी पोलो सांस्कृतिक और धर्मार्थ ट्रस्ट की प्रशंसा की। विवेकानंद केंद्रीय विद्यालय समूह ने छात्रों को औपचारिक शिक्षा प्रदान करने की जिम्मेदारी ली है। बात करें यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की, तो इसके फेमस डैम्स में आता है रंगनदी डैम, फोक डांस में आता है बारदो छम। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल है ईटानगर, गवर्नर है बी डी मिश्रा और चीफ मिनिस्टर है पेमा खांडू। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जाएगा? तो इसका सही जवाब है option number A Bangabandhu Sheikh Mujibur Rahman. तो वर्ष 2020 और वर्ष 2019 के लिए गांधी शांति पुरस्कारों की घोषणा की गई है।
वर्ष 2020 के लिए बांग्लादेश के पूर्व राष्ट्रपति बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान और साल 2019 के लिए ओमान के दिवंगत सुल्तान काबूस बिन सैद अल सैद को गांधी शांति पुरस्कार दिया जाएगा। यह तस्वीर में देखिए, वर्ष 2020 में बंगबंधु की जन्म शताब्दी को चिन्हित किया गया। गांधी शांति पुरस्कार वर्ष 1995 में महात्मा गांधी की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया एक वार्षिक पुरस्कार है। यह पुरस्कार राष्ट्रीयता, नस्ल, भाषा, जाति, पंथ से परे सभी व्यक्तियों के लिए है। बात करें यहाँ पर बांग्लादेश की तो इसकी कैपिटल है ढाका और करेंसी है बांग्लादेशी टका। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2021 की थीम क्या है? तो इसका सही जवाब है option number C, the ocean, our climate and weather. तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस हर साल 23 मार्च को मनाया जाता है। विश्व मौसम विज्ञान संगठन की स्थापना 23 मार्च 1950 में की गई थी। यह दिन राष्ट्रीय मौसम विज्ञान और जल विज्ञान सेवाओं के आवश्यक योगदान को दर्शाता है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस 2021 की थीम है the ocean, our climate and weather, जो पृथ्वी के भीतर महासागर, जलवायु और मौसम यानी ओशियन, क्लाइमेट एंड वेदर को आपस में जोड़ने के लिए डब्ल्यू एम ओ का ध्यान केंद्रित करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, हाल ही में किस राज्य ने मिशन ग्रामोदय शुरू किया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने पूरे देश में मिशन ग्रामोदय शुरू किया है। इस मिशन के माध्यम से ग्रामीण क्षेत्रों का समग्र विकास किया जाएगा। ग्रामोदय मिशन के तहत ग्रामीण क्षेत्रों में आवास सुविधाओं के साथ बुनियादी ढांचे का विस्तार किया जाएगा। इसे पूरे मध्य प्रदेश राज्य में शुरू किया गया है। इस मिशन के तहत प्रत्येक गांव में, प्रत्येक ग्राम पंचायत में कंक्रीट सड़कें, ग्राम पंचायत भवन, मुक्ति धाम और खेल मैदान होंगे। मिशन के तहत प्रत्येक गांव में हर घर में नल के माध्यम से पानी की आपूर्ति की जाएगी और इस वर्ष 26 लाख घरों में नल का पानी पहुंचाने की व्यवस्था की जा रही है। बात करें यहाँ पर मध्य प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Gandhi Sagar dam Chambal, Indira Sagar dam Narmada. National parks में आता है Kanha tiger reserve, Panna national park, Pench national park और बांधवगढ़ नेशनल पार्क। मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल एडिशनल चार्ज और चीफ मिनिस्टर है Shivraj Singh Chauhan. World heritage sites में आता है बुद्धिस्ट मॉन्यूमेंट्स एट सांची और Khajuraho group of monuments. Next question देखो, इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को किस राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, बिहार। तो बिहार कैबिनेट ने इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को मंजूरी दे दी है, जो इथेनॉल प्रमोशन नीति बनाने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है। नई नीति बिहार में इथेनॉल उत्पादन की अनुमति देगी। यह नीति संयंत्र और मशीनरी की लागत का 15% पर अधिकतम 5 करोड़ तक की अतिरिक्त पूंजी सब्सिडी प्रदान करके नई स्टैंड अलोन इथेनॉल विनिर्माण इकाइयों को बढ़ावा देती है।
नई नीति एससी, एसटी, ईबीसी, महिलाओं, दिव्यांगजन, युद्ध विधवाओं, एसिड अटैक पीड़ितों और थर्ड जेंडर उद्यमियों जैसे विशेष वर्ग के निवेशकों के लिए एक अतिरिक्त सब्सिडी प्रदान करती है। बात करें यहाँ पर बिहार की, तो इसकी वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में आता है महाबोधि टेम्पल बोधगया और Nalanda university. Wild life sanctuaries में आता है Udaipur wild life sanctuary, Valmiki tiger reserve, Rajgir wild life sanctuary और कैमूर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। बिहार की कैपिटल है पटना, सीएम है नीतीश कुमार और गवर्नर है फागू चौहान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दुनिया में सबसे मजबूत सैन्य बल किस देश के पास है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए, चीन। तो रक्षा मामलों की वेबसाइट मिलिट्री डायरेक्ट पर जारी अध्ययन रिपोर्ट के मुताबिक चीन के पास दुनिया की सबसे मजबूत सैन्य शक्ति है, जबकि भारत चौथे नंबर पर है। संयुक्त राज्य अमेरिका अपने विशाल सैन्य बजट के बावजूद 74 अंकों के साथ दूसरे स्थान पर आता है। उसके बाद रूस 69 के साथ, 61 पर भारत और फिर 58 पर फ्रांस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, 67वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Kangana Ranaut. तो हाल ही में 67th नेशनल फिल्म अवार्ड की घोषणा की गई। कंगना रनौत को दो फिल्मों के लिए बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड सम्मानित किया गया है। उन्हें मणिकर्णिका और फिल्म पंगा के लिए यह पुरस्कार दिया गया है। मनोज बाजपेयी और धनुष ने अपनी फिल्मों भोंसले और असुरन के लिए संयुक्त रूप से सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता। अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की फिल्म छिछोरे बेस्ट हिंदी फिल्म चुनी गई। इस फिल्म में मानसिक स्वास्थ्य को लेकर बात की गई थी। कंगना शबाना आजमी के बाद दूसरी ऐसी एक्ट्रेस हैं जिन्हें सबसे ज्यादा बार नेशनल अवार्ड मिला है। कंगना को इससे पहले क्वीन और तनु वेड्स मनु रिटर्न के लिए बेस्ट एक्ट्रेस तो फैशन के लिए बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस के अवार्ड सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, शहनाई वादक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की याद में किस शहर में हाल ही में तीन दिवसीय शहनाई उत्सव आयोजित किया गया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, वाराणसी। तो 1930 में गांधी जी की डांडी यात्रा मनाने के सिलसिले में चल रहे आजादी के अमृत महोत्सव के तहत बनारस हिंदू विश्वविद्यालय में तीन दिन का शहनाई उत्सव आयोजित किया गया। यह तस्वीर में देखिए, संगीत नाटक अकादमी और विश्वविद्यालय का संगीत कला और प्रदर्शन संकाय प्रख्यात शहनाई वादक भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की याद में संगीत संध्या आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सार्वभौमिक बैंकों और लघु वित्त बैंकों के लिए आवेदनों का मूल्यांकन करने के लिए नवगठित आरबीआई समिति का प्रमुख कौन होगा? तो इसका सही जवाब है option number B, Shyamala Gopinath. तो भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई ने एक सलाहकार समिति का गठन किया है जो सार्वभौमिक बैंकों और स्मॉल फाइनेंस बैंक्स यानी एसएफबीज के लिए आवेदनों का मूल्यांकन करेगी। इस समिति में पांच सदस्य हैं, जिसमें आरबीआई की पूर्व डिप्टी गवर्नर श्यामला गोपीनाथ हैं।
इनके अलावा सेंट्रल बोर्ड के director Revathi Iyer, National Payment Corporation of India NPCI के चेयरमैन बी महापात्र, कैनरा के पूर्व चेयरमैन टी एन मनोहरन को शामिल किया गया है। इस पैनल का कार्यकाल तीन वर्षों का होगा। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। तो सिक्सटी सेवेंथ नेशनल फ़िल्म अवार्ड्स में बेस्ट फीचर फ़िल्म का अवार्ड मरक्कार को दिया गया। पहला formal indigenous language and knowledge system school Arunachal Pradesh में बनाया गया है। गांधी पीस प्राइज 2020 बंगबंधु शेख मुजीबुर रहमान को दिया जाएगा। वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल डे 2021 की थीम है the ocean, our climate and weather. Mission Gramodaya Madhya Pradesh में शुरू किया गया है। इथेनॉल प्रोडक्शन प्रमोशन पॉलिसी 2021 को बिहार में अप्रूव किया गया है। वर्ल्ड का स्ट्रॉन्गेस्ट मिलिट्री फोर्स चाइना में है। सिक्सटी सेवेंथ नेशनल फ़िल्म अवार्ड्स में बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड कंगना रनौत को दिया गया। शहनाई फेस्टिवल वाराणसी में आयोजित किया गया और यूनिवर्सल बैंक्स और स्मॉल फाइनेंस बैंक्स के लिए बनाई गई आरबीआई कमेटी के हेड बने हैं श्यामला गोपीनाथ। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है सिक्सटी सेवनवें राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसने जीता है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, वर्ष 2020 के लिए गांधी शांति पुरस्कार किसे दिया जाएगा? इन दोनों क्वेश्चंस का आंसर आपको नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर करना है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों वेबसाइट्स और टेलीग्राम हैंडल्स को ज्वाइन ज़रूर करना है। Thank you so much.